हेलो फिरेंड वेलकम बेक टूं मैई चैनल आज हम बनाएंगे मंचूरियन तो उसके लिए देखिए हमने गाजर काट लिया है और यह हरी धनिया ले लिया ओर यह laisun हरा पदगोवी तो यह सारा जो है हमने धूल करके अच्छे से इसे काट लिया है तो चलिए अब हम शुरू करते हैं बनाने के लिए है तो हमने बाउल ले लिया है और उसमें हम यह सारा डाल देंगे गाजर हरी धन्या शिम्ला मीर्च प्याज सब हम इसमें रख देंगे तो आप देख सकते हैं हमने सारी सबजिया ले ली है और इसमें हम कॉन फ्लोर डाल देंगे और थोड़ा हम मैदा डाल देंगे तो यह बाउल छोटा पड़ रहा है इसके लिए हम बड़ा बाउल लेंगे और स्वाद अनुसार हम नमक मिला देते हैं तो यह बाउल छोटा पड़ रहा है अब हम दूसरा ले लेंगे और इसमें हम देखिए 100 ग्राम तक हमने मैदा ले लिया है और 500 ग्राम तक हमने कॉन फ्लोर ले लिया है तो यह सब हम एक बड़े बाउल में मिक्स करेंगे तो इसे हम सब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अच्छे से हम इसे मिला लेंगे आगे का पुरसेस हम बता रहे हैं आपको तो देखिए हमने सब इसे मिला लिया है इसमें हलका हम पानी भी एड़ कर देंगे बहुत हलका पानी डालेंगे ताकि गीला नहीं होना चाहिए इसकी बाइंडिंग बन सके इसको हम बहुत अच्छा सा मिक्स करेंगे तो देखिए हमने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया था अब हम इतना बड़ा बड़ा बॉल बना लेंगे आप अपने हिसाफ से बनाईएगा देखिए बाइंडिंग बहुत अच्छी तरीके से बन रही है तो तेल विल्कुल हीट हो चुका है फिर हम फ्लेम को धीरा कर देंगे और पहले हम एक फ्लेम को चलेंगे इसे देखेंगे कि ये खाने में कैसा है अगर टेश्टी होगा तो इसी तरह पूरा हम बना देंगे और नहीं होगा तो इसमें जो कमी बेसी होगी उसे हम पूरा करेंगे तो देखिए ये अच्छा नहीं रहेगा तो हम इसे अगर अंदर कच्चा होगा तो इसे हम फिर से फ्राई करेंगे तो चलिए अब हम इसे चेक करते हैं पहले हम इसे टेस्ट करेंगे ये कैसा है फिर हम दूसरा बनाएंगे तो अंदर जो है अभी इसे हम दोबारा फिर से फ्राई करेंगे एक बार जब हो जाएगा फिर हम दोबारा भी करेंगे देखिए अभी थोड़ा ये कच्चा है तो इसे हम धीरी आज पे फिर से लुआ हुआ है अ बस क्या करना है कि इसे हम एक बार से दूसरी बार फ्राई करेंगे तो देखिए यह फ्राई हो चुका है अब हम इसे दोबारा भी करेंगे लेकिन दीरी आज पर इसे करना है अब हम इसे निकाल लेंगे, दूसरा भी हम इसी तरह डालेंगे तो देखे फ्रेंड, ये मंचोरियन बन चुका है इसे हम दो बर फ्राई नहीं किये हैं, इसे हम धीरी आज पे फ्राई किया है बहुत अच्छा सा बन चुका है, अब हम इसे ग्रेवी में बनाएंगे इसमें ये प्यास क्याईड सीवीं लाल याल करेगे छिए क हम इसे थोड़ा 50 ग्राम स्वाइबीन और पहले हमनिने घरब पानी निर्दा लिया था अ और इसे भी हम ठ्राई कर लेंगे इसे हमच्छ़े से प्राई करेंगे स्वाइबीन इसमें मिर्छे का पाड़र कर देंगे आप अपने हिसाब से मेशे का पॉड़ा राइट करिएगा और तोड़ा सा हम एक चुट की हम कलर एक कर देंगे इससे क्या है कि मैंचूरियन का कलर जो है बहुत अच्छा आ रहेगा तो देखिए इसका लूप कितना बढ़ने हैं आप देख सकते हैं अब हम इसमे एक ढखकन हम सोया सॉस मिला देंगे इसमें रेट चिली इसमें हम एक कर देंगे और हम इसमें आधर चमच हम वेनेगर डाल देंगे एक इस्पून हम ग्रीन चिली एक कर देंगे इसमें और हम इसमें कॉन फ्लोर भी थोड़ा साइट कर देंगे फिर हम इसे चला लेंगे और देखिए इसका लूप कितना बढ़िया है अब इसमें जो है हम थोड़ा सा पानी भी आड़ करेंगे और ये इसे डाल देंगे तो साथ अनुसार हम नमक इसमें आड़ कर देंगे और नमक हम मंचूरियन में पहले भी डाल चुके थे तो ये देखिए मंचूरियन बनके रेडी हो रहा है अब हम इसे थोड़ा देर और पकने देंगे तो अब हम इसे ढाल देंगे थोड़ी देर के लिए तो देखिए इसका लुक कितना अच्छा है अब हम इसे ढख देंगे देखिए ये बन चुका है अब हम इसे गैस चूले को आप करेंगे और हम इसे मंचूरियन सरू करेंगे तो देखिए मंचूरियन बनके रेडी हो च खाने में भी बहुत जवरदस्त है एक बार इसे आप भी ट्राइ करिए अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करिए सेर करिए और कमेंट करिए थैंक यू